Structural unemployment का क्या मतलब होता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Structural unemployment का मतलब होता है संरचनात्मक बेरोजगारी। और ये संरचनात्मक बेरोजगारी कब होती है? जब आपके अंदर कोई स्किल है और उस स्किल वाला जो काम है वो होना ही बंद हो गया तो उसको आप Structural unemployment कह सकते हैं। यानी कि इसका जो है, बिल्कुल मैं आपको बेसिक उदाहरण से और एडवांस उदाहरण दोनों बता देता हूँ। अगर बेसिक से बेसिक बात करें तो पहले जो लोग खेत में फसलों को काटने का काम करते थे, मान लीजिए गेहूं की फसल ही है, उसको जो लोग काटने का ही जिन्हें सिर्फ काम आता था, तो वो लोग आजकल बेरोजगार हो गए हैं क्योंकि वो सारा काम मशीनों ने कर दिया है। तो अब गेहूं को आपको हाथ से काटने की ज़रूरत नहीं है, वो आपका मशीन ऑटोमेटिकली काट के गेहूं निकाल के आपको दे देती है। तो वो एक तरीके का स्ट्रक्चरल बेरोजगारी हो गई कि अगर उस किसी और को और कोई काम नहीं आता तो वह वहीं उसका रोज़गार ख़त्म हो गया। इसी तरीके से पुराने ज़माने में जो है गहरे कुएं खोदे जाते थे, तो आजकल कुएं खोदने वाले जो मजदूर हैं या जो भी वर्कर्स हैं उनके पास कोई काम नहीं है क्योंकि वो काम भी मशीनों ने ले लिया है। अब थोड़ा अगर एडवांस लेवल पे आएँ तो आजकल एआई आ गया है। एआई मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आ गई है। तो उसकी वजह से जो बेसिक कोड राइटर्स थे या बेसिक जो डिज़ाइनर्स थे या बेसिक जो ग्राफिक डिज़ाइनर्स थे या किसी भी चीज़ के जो बेसिक काम करते थे, वो आजकल एआई आसानी से कर देता है। तो इस तरीके से जो 10 लोगों का काम था वो एक ही व्यक्ति आराम से बैठकर कर सकता है। तो इस तरीके से जो भी ऐसे लोग थे जो रिपीटेशन वाला काम करते थे वो जो है आजकल बेरोजगार हो गए हैं। इससे थोड़ा पहले जाएं तो जो लेखा अधिकारी हुआ करते थे, यानी कि हर चीज़ की जो एंट्री करते थे, फिर उनको एक बुक से दूसरी बुक में लिखते थे, वो सब काम भी जब कंप्यूटर आया तो समाप्त हो गया है, सारा जो मैनुअली लिखने का काम है। तो इस तरीके से तब भी वो स्ट्रक्चरल बेरोजगारी आई और अब ये एआई जो है इसकी वजह से भी जो संरचनात्मक बेरोजगारी बढ़ेगी। तो इस तरीके से जो भी चीज़ें एक, एक कौशल आपका जो है वो मार्केट फिट नहीं हो पाता या मार्केट में उस कौशल की या उस स्किल की डिमांड नहीं रहती, तो उससे जो unemployment पैदा होता है उसको Structural unemployment कहते हैं। अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।